आहाँ भाई विल यू मैरी मी तो ओहो ओहो भाई यह आया प्लेन और यह ले गया मिश्टी को उठा के भाई साब मिश्टी की बैंड बज़ गई इस पेस में ले गया भाई यह अरो प्लेन मिश्टी को तो भाई अब यह मिश्टी टकराने वाली है पकका बैंड बज़ेगी 22 की बैंड बजगे तो यार मैं आगे और एक न्यू गेम प्ले विडियो के साथ और आजम खिलें सकरी टीचर 3D का वेलेंटाइन डे अपडेट यार पता है इस अपडेट के अंदर मिष्टी के पास से कैसा जादू तीर कमान आ चुका है मिष्टी उस जादू तीर कमान से ज क्या हो गया भाई यह कैसी कैसी हरकते कर रही है अभी किसको पर शूट कर रही है इसने निक के ओपर शूट कर दिया और निक को डस्ट बीन से प्यार हो गया वह भाई साब अब निश्टी क्या कर रही है आप पर यह वह यार मिष्टी ने यह तीर अपने पैरों पर अब मेरे को चाहिए होगी फटावट से स्ट्रोबेरी ओके क्योंकि इन स्ट्रोबेरी इसका आगे बहुत कामाने वाला है ओके तो हमें चलता हूँ फटावट से मिस्टी के ऊपर वाले रूम के अंदर और आप सभी लोगो हो तो पता ही होगा यार मिस्टी के ऊपर वाले रूम के अंदर जो मिस्टी का बॉइफ्रेंड हेलो नेवर वो वहाँ पर सोय हुआ है और उस हेलो नेवर के पास एक कोड है जो कि हमें चाहिए होगा और उस कोड से मिस्टी का लैपटोप हैक करेंगे ओके तो मैं इस वाले कमरे के अंदर आ चुका हूँ और ये रहा भाई हेलो नेवर तो यार इसके मैं चांटा नहीं मार सकता है फटावर्ट से नीचे क्योंकि आप सभी लोगों तो पता ही होगा गेम के अंदर जो डिलीवरी होती है वो बहुत ही ज़्यदा फास्ट होती है तो भाई देखो हमारा जो धकन था वो भाई यहाँ पर दरवाजे पर आ चुका है भाई मेरे को यह भी नहीं पता यह फिलिप कार्ट का है याँ फिर भाई एमा जोन का है तो यहाँ हमें नहीं पता किसी भी चीज़ का हो तो हमने फटावर्ट से धकन उठा लिया है दकन उठाने के बाद हम मैं चलता हूँ मिस्टी के घर के अंदर तो ओके यार मैं आ चुका हूँ मिस्टी के घर के अंदर और भाई टेबल पर रखी हुई मिस्टी के बोतल तो इसको मैं उठा लेता हूँ तो इस बोतल को उठाने के बाद हम मुझे जाना है भाई कीचन के अंदर और कीचन के अंदर जाने के बाद अब देखना भाई कितना ज़्यादा मजाने वला है तो अब मुझे फटवट से बनानी पड़ेगी यार कॉफी क्योंकि यारी जो मिष्टी का जूस था न जिसको पी करके मिष्टी निसाना मार रही थी तो यार इस जूस के अंदर हमें कुछ गडबल करनी है तो यार हमारी यहाँ पर यह कॉफी बन रही है और कॉफी बनते बनते इतना मैं यहाँ पर यह fridge open करता हूँ और इसके अंधर से plate उठाता हूँ आइस की और इसको juicer में डाल देता हूँ तो अब मैं strawberry को भी इस में डाल देता हूँ और size share हमारी जो coffee ती वो तयार हो चुकिये तो यहांपर हमने यह कॉफी पलट लिए तो अमें फटावर्ट से इसको उठाता हूँ यार यह मिश्टी आ रही यार कहीं आ न जाए यार मिश्टी तो ओके यार में ने अपनी यहांपर यह मिक्सी मसीन भी स्टार्ट कर दिये और उसके उपर ये ढखकन ढख देता हूँ ठीक है तो अब मैं अपनी मशीन को स्टार्ट कर देता हूँ तो ओके यार हमने अपनी मशीन को स्टार्ट कर दिया और हमारा जूस बनके रेडियो गया ओबे भाई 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 मिस्टी ने देख ले मेरे को यार से फटावर्ट से निकलना पड़ेगा यारी मिस्टी मेरे पीछे क्यों पड़ जाती है यार तो के यार में बिल्कुल सेफ हो यार अब मिस्टी ने मेरे को नहीं देखा अभे भाई साब यह क्या होगे यारी किधर को निकल का रही है मिस्टी यहां से यार मेरे फटावर्ट स मुझे अपनी जान बचानी है क्योंकि यार इजो मिस्टी है ना भाई बहुत ज़दा खतरनाक है यार अबे भाई मिस्टी यार तो पीछे छोड़ दे यार तो के यार मैं यहाँ पर आ चुका हूँ फटावट से अब मुझे बोटल फटावट से मिस्टी के टेबल पर रखनी है तो ओके गाईस मैंने यहाँ पर यह रखती है और अब मुझे आसे फटावट से निकलना है अब देखना यार गाईस केम के अंदर कितना जादा मज़ाने वाला है तो अम मैं आसे फटावट से मिष्टी के घर से भार हो जाता हूँ, क्योंकि आर अगर भाई मिष्टी मेरे पीछे फिल्ट से पढ़ गई, यार यह पता ने भाई कहा कहा से आ जाती है, बुड़ी है, इतनी बुड़िया होने के बाद भी भाई तनी तेज भागती है, आप ल मिष्टी का निसाना इस गोले पर लग गया, और भाई मिष्टी आसे भाग पड़ी, और भागने के बाद मिष्टी उसको पर जंप लगाने वाली है, अब देखना भाई यह मिष्टी इस गोले को पर कैसे दपके मढ़ जाएगी, भाई साब कती फीलिंग ही हो रही प्रैंक में मज़ा आ गया, आपको भी मज़ा होगा, तो फटावर्ट साप लोग वीडियो को लाइक करो, और आप लोगो मारे यूटीब चैनल पर नहीं होते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि आर इससे नेक्स्ट वाले प्रैंक में आप लोगों को बहुत तो यार मेरे को उस एरो प्लेन को खराब करना है, तो यार मुझे सबसे पहले पहली को सॉल्व करना पड़ेगा, मुझे जाना पड़ेगा सबसे पहले सबसे उपर, तो यार यहाँ पर मैं इस सीड़ी को उठाता हूँ, और इसको यहाँ पर लगा देता हूँ, अब चलता लगाता हूं ओके तो यार यहां पर लग जा भाई सीड़ी लग जा ओ भाई क्या होगे यार सीड़ी लग क्यों ने रही है यह तो चलो आगे जाके लगाता हूं सायद यहां पर लग जाए तो ओके यार मेरी तो सीड़ी नीचे गिर गई तो यार चलो हमें इसका क्या करना है तो आम में फटावर्ट से चलता हूं मिश्टी के घर के अंदर और फायर प्लेस पर जाए देखता हूं कि यार मुझे वहाँ पर जाए क्या करना है क्योंकि यार उपर आप लोगों ने देखा था वहाँ पर हमें फायर प्लेस सो हो रहा था तो मिश्टी के घर के अंदर मैं आ चुका हूँ और भाई यह रहा वो फायर प्लेस तो यार मुझे सबसे पहले इसकी आख को बुझाना पड़ेगा और आख को बुझाने के लिए मुझे चाहिए उको सबसे पहले पानी तो यह रहा भाई पानी का जग और इसको में उठा ल से निकलना पड़ेगा तो के गाईस अब मैं यहां पर बिल्कुल सेफ हूँ और यार मुझे भहुत ही ध्यान के साथ उस फायर प्लेस के आख को बुझाना पड़ेगा यार अभी मिश्टी यार नीचे यह पता नहीं कहा का जा रही है और अगर भाई मैं बाहर गया तो भा से लिले यार अब तो छोड़ते यार अब तो मुझे फायर प्लेस के आख को बुझाने दे यार आज तो ऐसा लगता है मुझे कि यह जो मिश्टी है ना भाई मुझे फायर प्लेस के आख को बुझानी ने देगी तो के गाईस यार मिश्टी उस रूम के अंदर चली गई ह अब यार गाइस मुझे लगता है जो भाई मेरा काम था ना वो असानी के साथ हो जाएगा तो यहां से मैं फटावर्ट से फार प्लेस के आपको बुजाता हूँ तो यार हमें यहां पर एक पहली मिली है तो हमें घर के बाहर जाना है मतलब यार जो यह वाला रूम इसमें दिखाई दिया ना मुझे अब भाई साब मेरे पीछे मिश्टी यार फिट से पड़ गई अब मुझे यहां से फटावर्ट से निकलना पड़ेगा भाई साब कती हरामी है हाँ तो यार काईस में आप लोगों से क्या बोल ला था कि यार वो जो मुझे मैप में हाउस सा सोक यार तो यार वो घर के बाहर है तो मुझे अब उस लोकेशन पर जाना है तो यार जो हमारा वो वाला रूम था यासे ज़्यादा दूरी पर नहीं है वहाँ पर जाने के बाद मुझे कुछ टूल्स चाहिएंगे जिसकी मदद से मैं उस एरो प्लेन को खराब कर पाऊँगा क्योंकि आप लोगों को तो फता ही होगा जो मिस्टी का बॉइफ्रेंड है हैलो नेवर वो आज मिस्टी को प्रॉपोस करने वाला है मैं भी तो देखो यार गाईस वो मेरे होते सिवाते आज मिस्टी को प्रॉपोस कैसे करेगा तो ओके अम मुझे फटावर्ट से भाई ये वाला रूम मिल चुका है तो मैं फटावर्ट से इसके दरवाजे को ओपन करता हूँ और मैं ये फैविक ओल की स्टीसी को उठाता हूँ ओके इसको उठाने के बाद मुझे चाहिए होगी ये की तो मैं इसको भी उठा लेता हूँ तो यार यहाँ पर उठा भाई की कैसे उठेगी तो चलो यार मैंने स्की को उठा लिया और भाई अब हमारा यहाँ पर काम हो चुका है एक मिनट यार गाईस अभी तो यार मेरे को उस एरो प्लेन का बटन चाहिए होगा क्योंकि यार गाईस वो जो एरो प्लेन का बटन है ना भाई वो खराब हो चुका है वो खराब हो चुका है अरो प्लेन का बटन तो अब मैं वो एरो प्लेन का बटन चाहिए हो गए तो यार वो एरो प्लेन का बटन हमें कहाँ पर मिलेगा जिस से यार हम मिस्टी की बैंड बर आने वाले हैं मतलब यार यह जो Hello Neighbor मिष्टी को प्रपोस करने के लिए हेलिकॉप्टर भेज़ेगा ना मिष्टी के पास तब देखने यार गाइस कितना ज्यादा मज़ाने वाला है तो के गाइस हमें यार यहां पर यह एरो प्लेन का बटल मिल चुका है तो यहां से मैं फटावर्ट से इसको उठाता हूँ और अब चलता हूँ फटावर्ट से टूल रूम के अंदर मतलब यार गाइस मैंने यार टूल रूम बोल दिया उसका नाम है बेस्मेंट तो अब हमें basement गे अंदर जाना है और वहाँ से उस helicopter को अठाना है उसके अंदर गड़ बड़ी करदेनी है हमें मनलब भाई जो उसका तार जो है न राइट साइड में लगा हुआ है तो उसको left side में करदेना है और जो left side में है उसको right side में करदेना है मतलब यार उस हेलिकॉप्टर के अंदर हम सब कुछ उल्टा फुल्टा कर देंगे फिलाल तो यार गाईस हम चलते हैं बेस्मेंट के अंदर ओके ओ भाई नहीं नहीं यार मुझे मिस्टी ने फिट से देख लिया अब मुझे आएसे भाई जाना पढ़ए गया यार मिस्टी ने मुझे पगड लिया तो यार यार यह मुझे उल्टा लटका देगी तो यार में या पर बिल्कुल सेफ हूँ तो यहां पर मैं पेल बज Sally है अब मिस्टी जो है भाई यहां से वापस से उपर जा रही है तो यार देखता हूँ मिष्टी कप जाएगी यार ये उपर यार अगर मैं अंदर गया तो भाई ये मिष्टी मुझे फीट से पकड़ लेगी तो यार यहां से मैं बहुत ही ध्यान से जाता हूँ ठीक है तो यार यहां से मैं शुरूम को उपन करता हूँ और यहां से मैं अराम के साथ जाता हूँ ठीक है तो यार यहां पर से तो मिस्टी वो चली गई तो ओके एक मिनिट यार गाइस में एक कोड तो भूली गया तो अम मुझे आट सबसे पहले कोड को देखना पड़ेगा क्योंकि आर कोड के अंदर जो है न वहाँ पर कुछ कलर्ट के नाम लिखे हुए है जो एरो प्लेन है तो वहाँ पर कुछ कलर्ट मिलेंगे हैं तो हमें उन कलर्ट को मैच करना है तो भाई हमें वह कोड मिल चुका है तो इस कोड का नाम है परपल ब्लू औरेंज येलो ग्रीन तो भाई आप देखना अब कितना ज़्यादा मज़ा आने वाला है जब भाई इस मिस्टी के बैंड बजेगी तो अब हम चलते हैं फटावट से बेस्मेंट के अंदर और भाई ये रहा वो बेस्मेंट रूम तो यहांसे में फटावट से इसके दरवाजे को उपन करता हूँ मिस्टी ने मुझे देख ले हैं यहां पर आप मुझे यहां से जाना पड़ेगा यारी मिस्टी पतनी कहां से पड़ जाती है मेरे पीछे तो चलो यार अभी तो मैं बिल्कुल सेफ हूँ और चलता हूँ फटावट से भाई बेस्मेंट रूम गे अदर यारी मिस्टी तो यार यहांसे जाई नहीं रही है अबे मिस्टी तू चली जाए ना यहां से कब जाएगी यारी मिस्टी तो यार मिस्टी जा रही है इस वाले रूम के अंदर ओ भाई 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 यार मिस्टी ने मुझे फिट से दिख लिया अब यार यहां से मुझे जाना पड़ेगा यह रथ यही बुढ़ीया मेरे पीछे पड़ जाती यह यार पतनी वह यह क्या खागा आती है यह ओके तो भाई मिस्टी यार चली जा यार तु कप जाएगी यह यrit मिस्टी घर लगता है रही है मेरे को को यार सामने वाले basement के अंदर और basement के अंदर चाने के बाद भाई hello never के helicopter को खराब कर देता हूं तो भाई अब मैं फटावर्ट से key का use करता हूं और इस box को open कर देता हूं ओके तो भाई इस box को मैंने open कर दिया और भाई ये निकाल लिया मैंने plane और इसको मैं भाई ये बटन लगा देता हूं दबाके अब भाई ये बटन लगा देता हूं मैं इसको अंदर और इस बटन के अंदर लगाने के बादने इस बटन को तो भाई मैं फटावर्ट से बैठेगी और भाई पतनी का अकाउंटने वाली है तो चलो भाई अब मैंने यहाँ पर इस लिकॉर्प्टर गंदर गड़बड़ी कर दी है अब मुझे फटावर्ट से इस बेस्मेंट के बाहर जाना है यार मिस्टी जो है ना हमारे भाई बिल्कुल सामने ही जा रही है भ मिस्टी के बैंड बजाएगा अब देखना है यहां पर तो सर्प्राइज भाई यह बहजा इसने लव लेटर मिस्टी को और यह उड़ा है इसने अपना प्लेन आहां भाई विल यू मैरी मी तो ओह भाई यह आया प्लेन और यह लेगा मिस्टी को उठा के भाई साब सब्सक्राइब कर दो और अगर आप लोगों मारे चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो मैं मिलूँ आप लोगों से नेक्स्ट टूडियो में तब तक के लिए बाई बाई